Welcome to our channel. Today we will learn how is project will be build. तो आज के वीडियो में हम एक प्रोजेक्ट ओपन किया है, उसको हम देखेंगे कि आ, कैसे वर्क होता है। देखिए हमने एक प्रोजेक्ट ओपन कर लिया। देखिए एप्लीकेशन, एक application as well as web. देखिए एक वेब है, इसको हमने एक ऐसे बनाया है कि ये आप कौन से भी फ़ोन हो, टैबलेट हो, इसके हिसाब से बिल्ड हो सकती है। तो इसके बनाने के लिए कुछ टेक्निक्स होती है, आपको वो फॉलो करना है, तो वो आप भी ऐसे बना लोगे। तो देखिए हम ऐप व्यू देखेंगे, इसको राइट क्लिक करके इंस्पेक्ट एलिमेंट पे करते हैं। देखिए मोबाइल फ़ोन के हिसाब से, देखिए एप्लीकेशन मोबाइल फ़ोन के हिसाब से बन चुकी है। तो आप ऐसे बनाए वेब और एप्लीकेशन ऐसे बनाएंगे कि वो हम एप्लीकेशन में भी कन्वर्ट कर सकते हैं और उसको वेब में भी रहने दे सकते हैं। एक ओवरव्यू एप्लीकेशन का, और देखिए वेब भी बन चुकी है। तो आपको ऐसे कैसे बनानी है, तो हम कुछ टेक्निक से आपको बताएंगे। आपको कोडिंग नहीं बताएंगे, आपको कोडिंग आती है, सिर्फ उसमें इम्प्रूवमेंट लानी है, आपकी कोडिंग में इम्प्रूवमेंट लानी है। तो देखिए हम विजुअल स्टूडियो में चलते हैं, इस प्रोजेक्ट को ओपन कर लेते हैं। देखिए ये हमारा कोड है यहाँ पे लिखा हुआ, और प्रीवियस वीडियो में हमने बताया था कि आपको फाइल सिस्टम अरेंज कर लेना है। कोई भी प्रोजेक्ट को बनाने से पहले आपको क्या करना है कि फाइल्स बना लेनी है। देखिए मैंने फाइल्स बना लिए, उसमें मैंने बहुत से फोल्डर बनाए। देखिए तो अंडरस्टैंड इजीली हो जाता है, और आपका प्रोजेक्ट जब आप रीबिल्ड करोगे और कुछ चेंजेस करोगे तो आसानी होती है। देखिए हम जब भी प्रोजेक्ट बनाते हैं तो हम गलती क्या करते हैं कि जब हम उसको स्टाइलिंग करती है, देखिए जब हम सीएसएस में स्टाइलिंग करते हैं तो देखिए आपको ध्यान रखना है कि आपको जो भी हम विड्थ हाइट देते हैं वो वी एच और वी डब्ल्यू के फॉर्म में होनी चाहिए। V H mean vertical height, आपकी ऐसे वाली हाइट होती है वो वी एच होती है, और वी डब्ल्यू ये देखिए वी डब्ल्यू आपकी विड्थ, देखिए ये हाइट और ये विड्थ। आपको क्या रखना है, पिक्सल्स नहीं देना है, पिक्सल्स यूज कम करना है। आपको क्या ध्यान रखना है कि वी एच और वी डब्ल्यू, इससे क्या होता है कि आपका जो प्रोजेक्ट है विंडो की साइज चेंज होती है, according to your window this will be change your project size. आप क्या करते हो, पिक्सल जब भी देते हो, पिक्सल से क्या होता है कि जितने पिक्सल दिए उतने की वो हाइट रह जाती है। और आप जब वी एच और वी डब्ल्यू, वी एच और वी डब्ल्यू इसका इस्तेमाल आप ज़्यादा से ज़्यादा अपनी वेब में करोगे तो वो क्या दिखेगी आपको, जब भी साइज चेंज होगी according to your size this will be change. आपको ये पहले ध्यान में रखना है। देखिए मैंने वी एच और वी डब्ल्यू का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल किया है, तो आप ऐसे भी, भी कर सकते हो। आप देख सकते हो मैंने ज़्यादा से ज़्यादा वी एच और वी डब्ल्यू का ध्यान रखा है कि उसके उससे क्या होता है कि आपकी जो वेबसाइट है वो Responsive होती है।
जब आप website Responsive बनाओगे तभी आपकी जो website की वो एप्लीकेशन है वो चेंज होती रहेगी अकॉर्डिंग टू द विंडो और वो दिखने में भी अच्छी लगती है। आप देख सकते हैं मेरे सी एस एस में मैंने ऐसे किया है। तो ये जो कोड है मैंने according to the my project मैंने ड्यू टैग ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ किया, एक ड्यू में डालने की कोशिश की है। आप ऐसे प्रोजेक्ट बना सकते हो। मैं आपको प्रोजेक्ट को सिर्फ गाइडेंस दे रहा हूँ कि आपको प्रोजेक्ट बनाते हो लेकिन आपको चीज़ों का ध्यान रख के अपने प्रोजेक्ट को आप अच्छा बना सकते हो। देखिए और फाइल सिस्टम भी देख सकते हो। देखिए जावास्क्रिप्ट में जी एस फोल्डर में जावास्क्रिप्ट रखे, इमेज में सारे एसेट्स है। ये देखिए ऐसे फोल्डर ये होता है एक प्रोजेक्ट। एक प्रोजेक्ट ऐसा ही बिल्ड होता है। देखिए एसेट के लिए अलग फाइल है, सी एस एस के लिए अलग, इमेज के लिए अलग और जावास्क्रिप्ट के लिए अलग, और कुछ फोल्डर मैंने बाहर रखे हैं क्योंकि वो स्पेशल फोल्डर है। According to your project we will changes and arrange your file according to you. Means developer के ऊपर करता है कि आपको कैसे प्रोजेक्ट बनाना है। देखिए आप ऐसे कर सकते हो। और, और एक चीज़ आपको ध्यान रखनी है, आप प्रोजेक्ट में जब लिंक पास करोगे, देखो एच आर एफ का यूज़ करोगे, तब आपको ध्यान रखना है कि आपको रिलेटिव you R else को यूज़ करना है। और रिलेटिव यू आर एल को क्यों यूज़ करना है? रिलेटिव यू आर एल से क्या होगा, जब भी आप फाइल मूव करोगे अपने लोकल हार्ड ड्राइव से, जब भी आप सर्वर पे अपलोड करोगे, तब क्या होता है कि जब आपने रिलेटिव यू आर एल पास किया तो कोई प्रॉब्लम नहीं आता। लेकिन आपने क्या किया है कि सी, सी कोलन हैश, आपने क्या किया कि सी, सी ड्राइव में होगी, सपोज आपकी फाइल सी ड्राइव में, तो आपके सी ड्राइव की लिंक्स पास कर दिए, तो क्या होगा कि आप जब भी फाइल आप सर्वर में अपलोड करोगे तो वो फाइल्स नहीं दिखाएगा क्योंकि आपने यू आर एल गलत पास किया है। तो आपको हमेशा ध्यान रखना है कि रिलेटिव यू आर एल, आपको कभी भी रिलेटिव यू आर एल का यूज़ करना है, तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। आगे बढ़ते हैं। और आपको कोई चीज़ रन टाइम टेस्ट करनी है कोडिंग करते हुए, तो आपको क्या कर सकते हो कि आपका जो विंडो टैब है उसको आप मिनिमाइज़ कर लेंगे। देखिए आप इसको ड्रैग करके ऐसे इधर शिफ्ट कर सकते हो और उधर हमारी क्रोम ब्राउज़र की टैब, तो आप क्या कर सकते हो कि इसको थोड़ा कस्टमाइज़ कर सकते हो। जब भी आप यहाँ पे चेंज करोगे, सपोज आपने एक टैग लिखा और यहाँ पे आपको चेंज करना है, तो आपको यहाँ पे रन टाइम, रन टाइम आपको देखने को मिलेगा। एक बहुत बड़ा फीचर होता है कि आप विंडोज़ का यूज़ कर सकते हो कि आप जब भी रन टाइम, रन टाइम चेंजेस करने तो आप ऐसे भी कर सकते हो। एक टेक्निक है। इससे क्या होगा कि सपोज हमने लर्न विथ ए आई लिखा है, आपको चेंज करना है, मैं ए आई निकाल दूंगा, सिर्फ लर्न नाम रख दूंगा और इसे चेंज सेव किया।
देखिए क्या हुआ कि हमने जो भी यहाँ पे चेंज किया वो यहाँ पे आपको रन टाइम मिलेगा। इससे क्या होता है कि आपको एक आइडिया लग जाती है कि आपका जो लुक एंड फील है वो डिज़ाइन करने के लिए आप ऐसी टेक्निक यूज़ कर सकते हैं। सपोज़ मैंने और चेंजेस करेंगे आप, फिर से हम इसको लर्न विथ एआई कर लेंगे और इसको सेव कर लेंगे। इधर आपको सेव कर लेना है और इधर रीलोड पे क्लिक करना है। देखिए आपके रन टाइम चेंजेस, इसको बोलते हैं हम रन टाइम चेंजेस। एक टैब आपने इधर ओपन कर लिया राइट साइड को और लेफ़्ट साइड को आपने एडिटिंग टैब ओपन कर लिया। इस तरीके से भी आप एडिटिंग कर सकते हो तो आपकी जो आउटपुट है वो बेटर मिलेगा। तो इस तरीके से भी आप यूज़ कर सकते हो और एक टेक्निक है। और जब भी आप मोबाइल के हिसाब से करेंगे तो आपको क्या करना है, इंस्पेक्ट एलिमेंट। देखिए आपका मोबाइल का हिसाब से यहाँ पे बिल्ड हो चुका है। आपका मोबाइल के हिसाब जो भी होता है इसके हिसाब से मेरे जो एप्लीकेशन है वो Responsive है। मैंने Responsive एप्लीकेशन बनाई है तो आप ऐसे भी बना सकते हो। आपको कुछ चीज़ों का मैंने बताया वो ध्यान रखना है कि पहली बात जो भी सी एस करेंगे तब को वी एच और वी डब्ल्यू रखना है। और दूसरी बात, आप जब भी देखिए, आप जब भी लिंक पास करेंगे तो रिलेटिव यू आर एल आपको पास करना है और जब एडिटिंग करेंगे तो वी एच वी डब्ल्यू का ध्यान रखना है। इसी तरीके से आप एक प्रोजेक्ट बना सकते हो। ये सिर्फ ओवरव्यू था और एक लाइव प्रोजेक्ट में हमने काम किया है। आप भी इस तरह से लाइव प्रोजेक्ट में वर्क कर सकते हो। आपको कुछ चीज़ों का ध्यान रखना है सिर्फ, और आपको कोडिंग तो आती ही होगी तो मैं कोडिंग नहीं बता रहा, सिर्फ आपको एक ओवरव्यू करना है। इसके बाद हम एंड्रॉयड स्टूडियो में इसको कैसे इंपोर्ट करना है और कैसे एप्लीकेशन करना है वो देख लेंगे। पहले आपको ध्यान रखना है कि आपको जो भी एप्लीकेशन बनानी है वो विजुअल स्टूडियो में बनानी है, एंड्रॉयड स्टूडियो में इंपोर्ट करना है। इसके बाद हमको एंड्रॉयड स्टूडियो में इंपोर्ट करना है, उसमें फाइनल चेंजेस करने हैं। आप पहले ही इसमें पूरे एप्लीकेशन बिल्ड कर लो और भी इसके बाद हम एंड्रॉयड स्टूडियो में वर्क करेंगे।